नमस्कार, आप देख रहे हैं The Lallantop. Lok Sabha चुनाव शुरू हो चुके हैं, चाहे आप सिनेमा घरों में देखें, वेबसाइट पर देखें, किसी यूट्यूब पर देखें, हर जगह आपको वोटिंग अपील दिख रही होगी। लोग कह रहे हैं एक्सरसाइज your right, ये आपका राइट है, देश को बदलने के लिए आपका वोट ज़रूरी है, इस तरीके की अपील चल रही है। तो बारह मार्च के अराउंड, मतलब अप्रैल में चुनाव शुरू होने थे, एक महीना पहले ही ट्विटर पर कई स्टार्स ने वोट अपील करना शुरू कर दिया था। नरेंद्र मोदी जी ने स्टार्स को टैग करके ये बोला कि आप इसे सर्कुलेट करें क्योंकि आपके ट्विटर हैंडल पर बहुत सारी जनता है। तो उन्होंने ऐसा किया, कई स्टार्स ने ऐसा किया, लेकिन उनका जो वोटिंग अपील है ना वो पच नहीं पाया ज़्यादा। क्यों? क्योंकि वो खुद ही वोट नहीं कर सकते। ये स्टार्स कौन है, ये वाली लिस्ट आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं। तो पहला नाम है अक्षय कुमार, यानी खिलाड़ी कुमार का। वो हमारे देश की नागरिकता ही नहीं रखते हैं तो वो कैसे करेंगे? मतलब उनकी पिछली फिल्म अगर देखें फिल्मों की लिस्ट, तो उसमें पेट्रियाटिज्म बहुत कूट कूट के भरा हुआ है। मतलब जितने भी उन्होंने फिल्म्स करी हैं उनकी अगर हाईलाइट देखें तो पेट्रियाटिक फिल्म्स वो काफ़ी ज़्यादा करने लग गए हैं। पूरे नंबर हैं, मतलब पेट्रियाटिज्म में वो टॉप करते हैं। लेकिन उनके पास कैनेडियन सिटीज़नशिप है, उनको कनाडा ने ऑनर के रूप में कनाडा की सिटीज़नशिप ऑफ़र की, उन्होंने एक्सेप्ट कर ली, ये जानते हुए कि दोहरी नागरिकता इंडिया में अलाउड नहीं है, तो इसीलिए खिलाड़ी कुमार नहीं दे सकते हैं वोट। दूसरा नाम है कटरीना कैफ का। जब कटरीना कैफ की हम हिंदी सुनते हैं तो हम ये समझ जाते हैं ऑफ कोर्स कि वो इंडियन नहीं है। तो वो है कहाँ से? उनके पास पासपोर्ट ब्रिटिश है और पैदा ये हुई थी हांगकांग में, उसके बाद ये लंदन में रह चुकी हैं और बम्बई इनका ठिकाना आप जानते हैं क्यों है, करियर की वजह से। ये भी हमारे यहाँ की नागरिकता नहीं रखती हैं, इसलिए वोट नहीं दे सकती। अगला नाम है दीपिका पादुकोण, जो कि इस टाइम बॉलीवुड में लीडिंग एक्ट्रेसेस में से एक हैं। अगर आप शॉक्ड या सरप्राइज हैं तो पूरा ध्यान से सुनिएगा कि दीपिका के पास भी इंडिया की नागरिकता नहीं है। वो कोपेनहेगन यानी जो डेनमार्क की कैपिटल है वहाँ पैदा हुई और उनके पास भी अपनी मम्मी के जैसे डेनमार्क की ही पासपोर्ट है और वो भी इस बार वोट नहीं दे सकती हैं। अगला नाम है आलिया भट्ट का, जिनकी इमेंस फॉलोइंग है। बॉलीवुड की एक और लीडिंग लेडी दीपिका के बाद आलिया ही है। तो आलिया भी वोट नहीं दे सकती हैं क्योंकि उनकी मम्मी के पास ब्रिटिश सिटीजनशिप है, वो बर्मिंघम में पैदा हुई, उनके पास ब्रिटिश पासपोर्ट है और वैसे ही आलिया के पास भी ब्रिटेन की ही सिटीजनशिप है। हालांकि उन्होंने दो हज़ार चौदह में ऐसा बोला था कि वो दो हज़ार उन्नीस के जो इलेक्शंस होंगे उसमें अपना इंडियन पासपोर्ट बनवाएंगी और वोट करेंगी, लेकिन ऐसा अभी तक कुछ सामने नहीं आया है। अगला नाम है सनी लियोनी का। सब जानते हैं ये कनाडा में रही हैं, इनके पेरेंट्स इंडियन हैं और इनका असली नाम है करणजीत कौर। इनका जन्म भी कनाडा में हुआ, पंजाबी परिवार में। इनके पास कैनेडियन नागरिकता है और ये भी वोट नहीं दे सकती।
अब आते हैं एमी जैक्सन पर। बहुत सारे लोग इनके दीवाने हैं, बड़ी खूबसूरत लगती हैं। एक दीवाना था फिल्म में दिखी थी, सिंह is bling में दिखी थी। ये ब्रिटेन में पैदा हुई और सिर्फ पैदा ही नहीं, उनकी पढ़ाई भी वहीं हुई है और अपने काम की वजह से इंडिया में है। इंडिया में वोट ये नहीं दे सकती हैं। अगला नाम है जैकलीन fernandez का। जैकलिन श्रीलंका की सिटीजनशिप रखती हैं। इनके पापा श्रीलंकन हैं और ये पैदा हुई थी बहरीन में, पढ़ाई लिखाई इनकी ऑस्ट्रेलिया में हुई। फिर ये टीवी रिपोर्टर की जॉब करती थी श्रीलंका में, तो ऑफ कोर्स वहीं पे ही पली बड़ी सब कुछ हुआ। एक्टिंग के सिलसिले में इंडिया आना हुआ। श्रीलंका का पासपोर्ट रखती हैं इसलिए इंडिया में वोट नहीं दे सकती। अगला नाम है imran khan. ये बॉलीवुड एक्टर हैं और इनकी एक और आइडेंटिटी है जिससे लोग बहुत ज़्यादा राब्ता रखते हैं, वो है कि आमिर खान इनके मामा हैं। इमरान पैदा हुए थे अमेरिका में, इनके मम्मी पापा अलग हो गए, इनकी मम्मी इनको फिर बॉम्बे ले आई, लेकिन इनके पास सिटीजनशिप अमेरिका की ही है, ये भी वोट नहीं दे सकते हैं। बाकी इनकी डेब्यू फिल्म बहुत लोगों ने बहुत पसंद की थी, आपको याद ही होगा, जाने तू या जाने ना। अब नेक्स्ट जो है वो है नरगिस फाकरी। नरगिस न्यूयॉर्क में पैदा हुई, इनके पापा पाकिस्तानी और माँ चेक रिपब्लिक से थी। बचपन पूरा अमेरिका में बीता इनका और फिर वहाँ वहाँ मॉडलिंग करने लगी। इसके बाद विजय माल्या के किंगफिशर कैलेंडर में इम्तियाज़ अली की नज़र इन पर पड़ गई और फिर ये इंडिया आ गई और इन्होंने फिल्में करी। इनके पास भी हमारी नागरिकता नहीं है, इसलिए ये वोट नहीं कर सकती हैं। अब सपना पब्बी, इनको खामोशियाँ नाम की फिल्म और चौबीस वेब सीरीज़ में लोगों ने देखा है। सपना लंदन में पैदा हुई है, इनकी पढ़ाई लिखाई भी वहीं हुई है और फिल्मों में काम करने के लिए ये इंडिया आई, साथ ही ब्रिटिश नागरिकता ये रखती हैं, इसलिए सपना इंडिया में वोट नहीं कर सकती। अब अगला नाम evelyn sharma. इनको ये जवानी है दीवानी में वो जो शीक सी लड़की थी, एकदम डेलिकेट सी, उससे याद किया जाता है और जर्मनी के फ्रैंकफर्ट में ये पैदा हुई थी। इनकी माँ जर्मन और इनके पापा पंजाबी हैं और शुरुआत की इन्होंने हॉलीवुड से, लेकिन वहाँ तो काम नहीं बना, इसलिए बॉलीवुड का रुख ले लिया इन्होंने। इनके पास जर्मनी की नागरिकता है, इसलिए ये भी वोट नहीं दे सकती हैं। तो अब आपको ये पता चल गया कि कौन सा स्टार वोट नहीं दे सकता है। बड़े बड़े नाम है इसमें, जाकर लोगों को बताइए, शेयर करिए और ऐसी और वीडियोस देखने के लिए लल्लनटॉप पर रहिए। हमारा फेसबुक पर पेज है, उसे लाइक करिए। यूट्यूब पर हैं हम, हमारा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं और अगर एक स्मार्टफोन यूज़र हैं, एंड्रॉयड यूज़र हैं, तो प्ले स्टोर में जाकर हमारी ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। शुक्रिया।